देखो लालू जी, साफ साफ बता देता हूँ, इस बार मेरे खेत में sarso की पैदावार बहुत हुई है और sarso आप देख ही रहे हैं कितनी बढ़िया sarso है, तेल बहुत निकलेगा इसमें। मैं mandi में आपकी आड़त पे लाया हूँ अपनी sarso को, अच्छे से अच्छे रेट में बिकवा दो। अखिलेश आपकी बहुत बहुत मेहरबानी जो अपनी sarso को तुम mandi में मेरी आड़त पे लाए। कोई बात नहीं, बहुत अच्छे रेट में बिकवाऊंगा मैं आपकी sarso को। खरीदार भी बहुत बहुत दूर से आए लेने के लिए। बोली की शुरुआत करता हूँ मैं पांच हजार रूपए प्रति क्विंटल के हिसाब से। अरे लालू जी, पांच हजार रुपए प्रति क्विंटल ऐसे कैसे बोली लगा दी तुमने sarso की? ये अखिलेश की sarso इतनी बढ़िया तो लग नहीं रही है, इसमें तेल तो ज्यादा निकलेगा नहीं। भाई तीन हजार से शुरुआत करो, नहीं तो मैं इस बोली से हट जाता हूँ। हट जाओ योगी जी, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बोली तो पांच हजार से ही शुरुआत होगी। इक्यावन सौ रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से मैं लेता हूँ। बस योगी जी रह गए देखते हुए। देखो इक्यावन सौ रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से केजरीवाल ने पहली बोली लगा दी, और आगे कोई? पचपन सौ रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से इस sarso की ढेरी को मैं लेता हूँ। ओहो ओवैसी जी छा गए, छा गए, बिल्कुल छा गए। और कोई आगे? पचपन सौ रुपए ओवैसी जी। लालू जी छह हजार रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से ये sarso मेरी हुई अखिलेश की। क्या बात है, क्या बात है। समुद्र जब तक शांत रहता है रहता है, लेकिन जब अपना रुद्र रूप दिखाता है तो modi जी की तरह दिखाता है। एकदम छह हजार रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से modi जी की पहली बोली। ये sarso तो मैं ही खरीदूंगा चाहे कुछ हो जाए। आठ हजार रुपए प्रति क्विंटल। बात जब जिद पे आ गई है तो हम भी पीछे नहीं हटने वाले हैं। नौ हजार रुपए प्रति क्विंटल। पूरे दस हजार रुपए प्रति क्विंटल। बारह हजार रुपए प्रति क्विंटल। पंद्रह हजार रुपए प्रति क्विंटल sarso मेरी हुई लालू जी। ऐसे कैसे हुई? बीस हजार रुपए प्रति क्विंटल। जबरदस्त बोली की जंग देखने को मिल रही है, कोई भी पीछे हटने को तैयार नहीं है, ना modi जी ना राहुल जी। देखते हैं ये sarso किसकी होती है। पच्चीस हजार रुपए प्रति क्विंटल। पचास हजार रुपए प्रति क्विंटल। अस्सी हजार रुपए प्रति क्विंटल। एक लाख रुपए प्रति क्विंटल। अरे राहुल बोलो बोलो, कैसे फुस हो गए, अब क्यों नहीं बोल रहे हो? लगता है ये एक लाख रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से sarso की ढेरी modi जी की हो गई। एक लाख रुपए एक, एक लाख रुपए दो, एक लाख रुपए तीन। modi जी की सुनामी के सामने पस्त हुआ राहुल का ज्वार भाटा। भाई लोगों वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। ये ब्लैक बोर्ड पे मैंने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, इसका आंसर कौन कौन जानता है? हाथ खड़े करके बताओ। अरे कोई भी हाथ खड़ा नहीं कर रहा है, इसका मतलब किसी को नहीं आता इस क्वेश्चन का आंसर। राहुल तुम नीचे मुंह क्या कर रहे हो, तुम बताओ। अरे योगी सर जी, आप हमेशा मुझे से क्वेश्चन का आंसर पूछते हैं, ये modi जी भी हैं, अमित शाह जी भी हैं, इनसे को ना पूछा करो। अच्छा ये बताओ, मैंने कल तुम्हारी कॉपी में एक प्रश्न लिख के दिया था कि पानीपत के युद्ध पे प्रकाश डालिए। अरे जवाब में तुमने लिखा है कि मेरे पास टॉर्च नहीं है, कैसे प्रकाश डालूं? और अमित शाह जी हमेशा आप पीछे क्यों बैठते हो, ये बताओ। अरे योगी सर जी आप बताओ, सिनेमा हॉल में आगे का टिकट सस्ता होता है, पीछे का महंगा होता है। अरे पीछे टिकट महंगा होता, कोई ना कोई तो वजह होती होगी, इसीलिए मैं पीछे बैठता हूँ। मैंने सोचा शायद पीछे बैठ के अच्छा समझ में आए। बहुत खूब बहुत खूब अमित शाह जी।
और modi जी, मैंने आपको भैंस के ऊपर निबंध लिखने को कहा था, लिख लाए? अरे योगी जी, घर चल के देखो, भैंस के ऊपर निबंध लिख दिया मैंने, यहाँ पर भैंस कैसे लाता? समझा नहीं मैं, क्या कहना चाह रहे हो तुम modi जी? अरे योगी जी, आपने कहा था भैंस के ऊपर निबंध लिखो, तो मेरे घर में एक भैंस है, उसके ऊपर मैंने चौक से निबंध लिख दिया। जाके देख लो, भैंस के ऊपर निबंध लिखा हुआ मिलेगा, बिल्कुल भैंस के पेट के ऊपर लिखा हुआ है। क्या बात है modi जी, तुमने तो गजब कर दिया। और अखिलेश, आ बैल मुझे मार मुहावरे को एग्जाम्पल यानी उदाहरण दे के समझाओ।
जैसे मैं आपसे कह दूं आप मुझसे दस का पहाड़ा सुनो, तो ये आ बैल मुझे मारने वाली बात हो गई, क्योंकि मुझे दो का पहाड़ा तक याद नहीं है। मैं जबरदस्ती आपसे कहूं कि मुझसे दस का पहाड़ा सुनो।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया अखिलेश। लालू जी, आप आम के आम गुठलियों के दाम, इस मुहावरे का हिंदी में उदाहरण दे के समझाओ।
अरे योगी सर जी, ये तो बहुत ही आसान है। आप स्कूल की एक महीने की छुट्टी बोल दो और ऊपर से मेरी भैंस दस किलो दूध देने लगे, तो मेरे लिए तो डबल फायदा हो जाएगा, आम के आम गुठलियों के दाम।
क्या बात है लालू जी, क्या बात है, ऐसा एग्जाम्पल तो कोई सपने में भी नहीं सोच सकता। ओवैसी जी, आप अंधेरे में तीर चलाना मुहावरे को हिंदी में उदाहरण दे के समझाओ।
अभी पिछले साल जो परीक्षा हुई थी उसमें चार ऑप्शन वाले प्रश्न आए थे। अरे हमें एक भी प्रश्न का जवाब नहीं आता था, सौ के सौ प्रश्न थे, सब में बी में टिक कर दिया। देखो क्लास में सबसे ज्यादा नंबर आए मेरे, अंधेरे में तीर चल गया। भाई लोगों, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।